स्पोर्ट्स की हर खबर के लिए सब्सक्राइब करें khel varta।
ओलंपिक से पहले भारतीय शूटर्स के लिए अच्छी खबर आई है। क्रोएशिया में चल रहे शूटिंग वर्ल्ड कप में भारत को महिलाओं के 25 मीटर स्पोर्ट्स पिस्टल में Rahi Sarnobat ने पहला gold medal दिलाया है। राही से टोक्यो ओलंपिक में भी gold medal जीतने की पूरी उम्मीदें हैं। हालाँकि मनु भाकर सातवें स्थान पर रही। राही का यह वर्ल्ड कप का दूसरा मेडल है। इससे पहले उन्होंने 10 metre air pistol women's team event में ब्रॉन्ज मेडल जीता था। राही ने 25 मीटर स्पोर्ट्स फाइनल में उनतालीस पॉइंट अर्जित किए। हालाँकि वे world record तोड़ने से एक अंक पीछे रह गई। वहीं सिल्वर मेडल जीतने वाली शूटर से वे 8 पॉइंट आगे रही। वहीं 25 metre sports pistol qualifying round में राही पाँच सौ इक्यावन अंक के साथ दूसरे पायदान पर रही और मनु भाकर पाँच सौ अट्ठासी अंकों के साथ तीसरे पायदान पर रही। हालाँकि फाइनल में मनु बेहतर नहीं कर पाई। इससे पहले 50 मीटर राइफल थ्रो पोजीशन में टोक्यो में मेडल के उम्मीदवार शूटर संजीव राजपूत और world number one Aishwarya Pratap Singh Tomar medal नहीं जीत सके। हालाँकि तोमर फाइनल में जगह बनाने में कामयाब रहे। फाइनल में वे छठे पायदान पर रहे। इससे पहले मार्च में दिल्ली में हुए शूटिंग वर्ल्ड कप में उन्होंने गोल्ड जीता था। वहीं बात करें अगर मिक्स इवेंट्स की तो 10 metre air rifle pistol mix events में मनु भाकर और सौरभ चौधरी ने भारत को सिल्वर दिलाया। यह भारतीय जोड़ी तीन सौ सत्तासी पॉइंट्स के साथ दूसरे पायदान पर रही। मिक्स इवेंट्स में फाइनल में मनु और सौरभ की जोड़ी को रशियाई जोड़ी ने हराया। इससे पहले महिलाओं के 10 मीटर एयर पिस्टल इवेंट में भारत ने ब्रॉन्ज जीता। भारतीय टीम ने हंगरी को 16-12 से हराया। 10 मीटर एयर टीम में मनु भाकर, यशस्वी देशवाल, Rahi Sarnobat शामिल थी। अब तक वर्ल्ड कप की बात करें तो भारत एक गोल्ड, दो सिल्वर और दो ब्रॉन्ज के साथ छठे पायदान पर है, जबकि रूस 10 मेडल्स, जिसमें चार गोल्ड, चार सिल्वर और दो ब्रॉन्ज के साथ पॉइंट्स टैली में टॉप पर है। टोक्यो ओलंपिक से पहले शूटिंग में भारत का यह सबसे बड़ा और आखिरी टूर्नामेंट है। इसके बाद भारतीय शूटर्स सीधा टोक्यो ओलंपिक में होंगे।